नमस्कार प्रियादर्सकों आप सब देख रहे हमारा यूट्यूब चैनल इस्ट्रो सीपी त्रिपाथी हमारे इस यूट्यूब चैनल में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है आप सब के लिए बहुत सारे मित्रों के कहने पर हमने आज से यह वीडियो बनाना सुरू किया है दैनिक रासी फल के बारे में प्रति दिन के बारहो रासी फल के बारे में हम इस वीडियो को बनाना आरंभ करने जा रहे हैं आप सब हमारे प्रति दिन के दर्शक है हमारे इस यूटीब चैनल के तो आप सब के लिए हमने ये वीडियो बनाना अभी आरंभ किया है आप सब जरूर हमारे इस वीडियो को देखेंगे तो चलिए बिना बिलंब किये हुए हम अपने इस वीडियो को अरंभ करते हैं दैनिक रासी फल आज तारीक है 13 इस रासी फल में ग्रहों का रासी परिवर्तन आपकी लाइफ में क्या लेकर आया है इसी के बारे में आज हम चर्चा करेंगे जीवन से संबंधित किसी भी धार्मिक जियोतिस्य संस्कृतिक कुंडली विशयों पर निराकरण और बैदिक परतांत्रिक मार्ग दर्शन हेतू विशनकोच परामर्स करें आप हमसे तो आईए हम पहले मेस राशी के बारे में चर्चा करते हैं मेस रासी फल आज का स्वास्त मढ्यम रहेगा शत्रू परेशानी उत्पन करेंगे खान पान में परहेज अवस्यक है अनेतं बीमारी परेशानी में डाल सकती है धार्मिक कारियों में मन लगेगा पूजा अर्चना में ब्यस्तता रहेगी बुद्धी चतुरता की प्रसंसा हर अस्थान पर होगी धन के मामलों में जागरुकता आवश्यक है पीला भोजन खिलाएं सन्यासी को पीले पुस्त देवी मा को अर्पित करें लावदायक होगा सुभरंग है लाल सुभ अंग है नौ असुभ अंग है तीन अब हम चर्चा करते हैं ब्रिसभ रासी फल के बारे में दैन एके ब्रिसभ रासी फल का आज हम चर्चा करते हैं पध्यान से सुनेंगे सरीर के दाए भाग में पीरा संभव है सरीर के दाय भाग में कश्ट रहना संभव है धन प्राप्ती में और चनों का सामना खरना पड़ेगा पेट संबंधी समस्याएं हो सकती है जीवन साथी से अच्छा व्यवहार आपके लिए आवस्षक है संबत्ती प्राप्ती होगी धार्मिक यात्रा का औसर प्राप्त होगा माता से संबंध मधुर बनेंगे किसी के धन की जिम्मेदारी मत लीजिए आधा किलो हल्दी पके हुए खेले दो और पान दो जल में बहाए लाब होगा सुभ रंग है क्रिम कलर, सुभ अंग है साथ, असुभ अंग है पांच अब हम बात करते हैं मिधुनासी फल के बारे में बावनाओ पर नियंत्रार आवश्यक हैं, गोपनिय जानकारी किसी के साथ नवबाटिये, धोखा हो सकता है धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं, जीवन साथी के स्वास्त की इस्तिती विचार नहीं है वहां से सावधानी रखे, पुराने रोग परिशामी में डाल सकते हैं, भाग साथ देगा और धार्मिक आयोजन में समय ब्यतित होगा, सिवार्चन करें, साथ में चावल का दान जरूर करें कल्यान होगा सुभंक है, साथ सुभरंग है हरा, असुभंक है आठ अब हम बात करते हैं करकरा सीफल के बारे में अनावस्यक यह आपको चिंता में डाल सकता है माय नेत्र में पीड़ा होगी, उपचार लीजिए भाई बंदुओं से सहयोग प्राप्थ होगा, सत्रू पीरित और पराजित होगे जीवन साथी से अच्छा समाचार मिलेगा, कारूबार में लाव और प्रतिष्ठा मिलेगी धन को किसी प्रलोभन में आकर धन न लगाईए स्री गुरू मंत्र का जप करे, हन्वान चलिशा का पाठ करे, निश्चित ही लाव होगा सुब रंग है लाल, स्वेत, सुब अंख है नौ, और सुब अंख है तीन अब हम बात करते हैं, शिंग रासी, आज का रासी फल आमदली के स्रोत कमजोर होंगे, धन प्राप्ती में अरचनों का सामना करना पड़ेगा जीवन साथी का पूरा सहयोग मिलेगा आपको संतान पक से उत्तम समाचार प्राप्त होगा अब बात करते हैं कन्यारा सीफल के बारे में निरासा का भाव रहेगा, लेकिन मित्र सहयोगी लोगों के साथ चुनोतियों का सामना आसानी से कर पाएंगे गुप्त चिंता आपको दुखी कर सकती है बाई बहनों का सहयोग मिलेगा, जीवन साथी पर धन ब्याय होगा, पिता का स्वास्त विचार नहीं रहेगा स्री हरिद्रा गनेश की उजा करे यथा समवलाव होगा, सुभ रंग है हरा, काला, सुभ अंख है साथ, असुभ अंख है आठ अब हम बात करते हैं तुलारासी फल के बारे में आपका क्रोध और आलस से आपका सबसे बड़ा सत्त्रू बनेगा भायों से धन की प्राप्ती होगी, माता की शेवा आपको मनवांचित फल प्रदान करेगी परिवारिक गतिरोध को सामत करने का प्रियास कीजिए यही ठीक रहेगा कारोबार में संयम रखे, निकट भविशे में लाव होगा सिवारचन करे, साथ में चावल का दान करे, मंगल कारी होगा, सुभ अंख है दो, असुभ अंख है पाँच अब हम बात करते हैं व्रिश्चिक रासी फल के बारे में धन के संबंद में जानकारी प्राप्त कर, निर्नाय करे, विशे सुरुप से पैत्रिक संपत्ती को लेकर लंबित धन की प्राप्ती होगी आपको, पराकर में ब्रदी होगी, आपकी मेहनत अवश्य ही सफल होगी, आयसे अधिक प्यार रहेगा, भाग ये साथ देगा, स्रीहनवान जी की उपाशना फल दाई रहेगी, सुभ रंग है लाल, श्वेत, सुभ अंख है नौ, अशुभ अब हम बात करते हैं धनुरासी फल के बाड़े में, दिन अच्छा है, मन में उत्साह रहेगा, व्याय की अधिकता रहेगी, मियंतरन रखे, संतान पक्ष को लेकर उत्साहित रहेंगे, अचल संपत्ती खरिदने के लिए अच्छा समय है, माता के स्वास्त में कमी रहेगी, ध्यान रखे, पारिबारिक मतभेद, अन्य लोगों को मत बताईए, अन्यता समस्याओं में आ सकते हैं, स्रिमत भगवद गिता का पाट करें, या सुने, पुर्नलाव होगा, शुभ रंग है, लाल, श्वेत, पीला, शुभ अंक है, पांच, असुभ अंक है, साथ, अब हम में लाव और प्रतिष्ठा मिलेगी, धन निवेश के पहले, धन निवेश के पहले, भली प्रकार से जांच लीजिए, काली गव माता के दूध से भोले नात का, अभिशेक, सब कामनाय पूर्ण करेंगी, सुभ अंक है चार, अब हम बात करते हैं, कुमरासी फल के बारे में सत्रू आपको प्रभावित करेंगे, आत्म बल बनाए रखे आप, खान पान और संगलती आपकी प्रतिष्ठा पर प्रभाव डालती है, इसका ध्यान रखना अवश्यक है, अचानक धन की प्राप्ती होगी, भाग साथ देगा, और धार्मिक आयोजन में समय ब्यतित होगा जीवन साथी का पूरा समर्थन आपको मिलेगा, संतान पक्ष पर ध्यान देना अवश्यक है, माता, महाकाली, गायत्री मंत्र का जब करें, लाव होगा, शुभरंग, हरा, काला क्रीम, शुभंख है 3, अशुभंख है 5, अब हम बात करते हैं मीनरा सिफल के बारे में, कितना भी बड़ा संकत हो, भागे आपकी रक्षा करेगा, आपका आत्म विश्वास आपकी सबसे बड़ी सकती है, संतान पक्ष से सुख मिलेगा, जीवन साथी से धन लाव होगा, आय में ब्रदी होगी, धार्मिक कारियों में मन लगेगा, और यात्रा भी होगी, स्री आमका पाठ करे लाव होगा, शुभ रंग है लाल, श्वेत, पीला, शुभ अंक आठ और शुभ अंक दो, तो ये थी आज की दैनिक रासी फल, पुनाह कल के रासी फल के बारे में उपस्तित होंगे,